नमस्का स्वागत है आपका एस्टोडी के विशेश कारिक्रम में मैं हूं मिराक्षी हमीरपूर में अधिकतर देखा गया है कि बच्चों को MBBS करने के लिए बाहर की राज़न के ओर जाना पड़ता है वहीं उन्हें इंस्तियूट और इंवरस्टी डूढने में काफि परिशानी होती है लेकिन अब हमीरपूर के चात्रों के लिए ये फैसलीटी जो है वो इरा एजुकेशन सुसाइटी ने हमीरपूर में दी है इस वक्त हमारे साथ ERA Education Society के ओनर डॉक्टर पारस मौझूद है आई उन से जानते हैं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि किस तरह से वो बच्चों के लिए MBBS की फैसलिटी दे रहे हैं दॉक्टर पारस सबसे पहले तो आपका स्वागत है हमारे चैनल में मैं आप सो जानना चाहूंगे कि आखिर पहले मुझे ये बताईए कि एरा जो है वो है क्या है मैं प्रोपर टेके सहाब को बताऊं जो एरा है हम में ये है कि हम बच्चों की हलब कराते हैं एडमीशन कराने में रशिया में जो बच्चे यहाँ पे Mbps, मैं proper marks नहीं ले पाते हैं अपने नीट exam में तो जो बच्चे कम marks लेते हैं उनको लिए eligible नहीं होते हैं उनकी हम help करते हैं जो बाहर बच्चे आपनी ताकि अपनी Mbps के पढ़ाई करके वापस आपके डॉक्टर बन जाएं साथी अगर किस तरह से आप जो है वो बच्चों किसे कॉंटक्ट करते हैं और बच्चों को किस तरह से जो है वहाँ बीदेशों में जो है सैटल किया जाता है खासकर Mbbs में मैं actually settlement की आपको बात बता हूँ तो हम बच्चे जैसी कोई बच्चा interested होता हमारा office है यहाँ पे गानी चोक में में जो है तो उसके बच्चा हमारे पास आता है इसका बहुत easy process होता admission का हम बच्चे का हमें basically जो बच्चे का admission के लिए हमें 10th की mark sheet चाहिए होती है plus 2 की mark sheet चाहिए होती है और हम बच्चे का passport चाहिए होता है तो इन तीन document से हम बच्चे की admission जो हम इंवेश्टिय में confirm कर देता है हिमांचल में अगर बात करूं तो हिमांचल में आपकी कितनी ब्रांच है अभी तक फिलहाल तो especially हमारी हमीरपूर में ही ब्रांच है और हम बड़े better तरीके से यहां पर काम कर रहे हैं और मैं काफी हम लाश्टी भी यहां पर नियर बाउट ट्विंटी सिक्स ट्वेश्ट बेज़ चुके हैं और हमारा जो एक पार्टनर है वहां पर फरीदाबाद देली के जिश्टिक में हैं वहां से हम उनके साथ टाई अप हैं हिमांचल की कितने बच्चे हैं अभी तक जो यहां से भेज चुके हैं आप यहां मिरपूर से ही भेजते हैं बच्चे या फिर पूरे हिमांचल के बच्चों को बाहर भीजा जाता है हमारा में फोकस पूरा हिमांचल ही है हम पहले प्राइटी पूरे हिमांचल को देते हैं और उसके बाद आ अगर बात करूं हीमाचल की तो पहाडी राज्या है यहां पर लोगों को दिक्कते होती हैं कन्वेंस करने में बाहर जाने में लोग जो हैं वो यहां के बहुत सीधे साधे हैं तो अपने बच्चों को बाहर बेजना थोड़ा उनके लिए मुश्किल होता है तो क्या आपको इ इकती होती है इस फिल में कि जो हम जो हमारा कंसेंट आइसी चार्ज होते हैं जो अधर कॉंट्रक्टर होते हैं वो काफी ज़्यादा हाई मंगते हैं उसको लेकिन हम बिलकुल एक जैनल प्राइज पर बच्चे को जो आप इतना उनकी बच्चे का खर्चा आता है हम इस में फीस्ट भी कम है और जब बच्चा भार से जाता है तो उसका खर्चा जादा आता है और इंडिया में इतने स्कोप नियुजब के तो इस टाम जो तो जो डॉक्टर की फिल्ड है उसमें काफी जादा स्कोप है इंडिया में तो बैटर च्वाइस फिल रहाल एम उसमें पहले से ही मैं जैसे बताया कि वहां पर 238 बच्चे पहले से पढ़ रहे हैं इंडियन और जैसे बच्चा देली से फ्लाइट लेगा मौस्को की तो मौस्को से बच्चा बाई ट्रेन या बाई कार या बाई बस भी वहां पर ट्रायल कर सकता है जैसे कि हर किसी को पता ह तो हमगा साइथ तो हिस्टर की रुष्या जो है तो पुरे वर्ल्ल में सबसे बड़ी घंट्री है, तो हहां पे बहूंत साही निवर्ष्ट्री है, जो मौसकोος बहुत दूर – जैसे यहां से बच्छा और देली से लेता है पंच घंटे की फ्लाइट लेता है तो वहां уд से मोस्को से भी पांच घंदे की फ्लाइट पॉहँचने में लगती है तो हमें लिए प्याफर करते हैं कि बच्चा पूरे अपने या बाई बस भी ट्रावल कर सकता है निर बाउट फोर आवर्स का रास्ता है बाई रोड इस्टडी के बाद जो है वो क्या नौकरी भी ऑफर की जाती है इन्वस्टी के दौरा मैं एक्शुली बात यह है कि जब बच्चा फोर्थीर में हो जाता है तो उसकी पेशेंट के तब बढ़ती है कि मान लोग की बच्चा जैसे कंप्लेट स्टडी अपने थर्ड यह कंप्लेट कर देता है तो फोर्थीर में जो भी पेशांट आएंगे वो रशीट में ही बात करेंगे अगर बच्चे को रशीन इतनी आती है तो वहां पे स्कोलर्शिप के मतलब बच्च को कभी वहां दिक्कत आती है तो आप से कॉंटक्ट करते हैं कि इस तरह की प्रॉब्लम्स फेस हो रही हैं बताया जाए तो सुरू में बच्चा यहां से जाता है उसे दो ही लेंगोश आते हैं मेली हिंदी और इंगलेश और वहां पे रशीया में जो तो आज के टाइम में हर एक आजमी नहीं बोलता है रशीया जो इंगलिश लेंगोश जैसे आप इंडिया की बात कीजा जैसे कोई बाहर से कोई आजार बच्चा पढ़ने के लिए आ रहा है तो आप भी उसे हिंदी में बात करो इंगलिश में कोई बात नहीं करना चाहेगा तो उसके साथ हम क्वान से डॉकमेंट जो हैं वहां के लिए भीजने बढ़ते हैं जैसे कि मैंने आपको पहले बताया बिल्कुल सिंपल प्रोसाइज हम बस बच्चे के हमें तीन डॉकमेंट मेली चाहिए होते हैं एक टैंथ की मार्क शीट चाहिए होती है उसके बाद हमें पासपोर्ट च चला जाता है और जैसे बच्चे का वीजा आता हम डिकेट बुक करके बच्चे को डेट बताके उसको हम रिश्या ले जाते हैं इस पूरे प्रोसेस में कितना समयजवाब लग जाता है अब इसका देखा जाए तो अगर जैसे बच्चा मालों हमें फर्स्ट हमें निकाल देंगे विदिन टू डेस हम बच्चे का वीजा के लिए प्राफर कर देंगे मतलो नियर बाट वन वीक में हम बच्चे की एड़्मिशन वहाँ पर कन्फर्म के बच्चे को वहाँ पर ले चा सकते हैं अफ्टर बात करें आपकी तो आपने कैसे सोचा कि यही बात यह है कि जैसे अगोर्डिंग टू एमस्याई हमारे पूरे देश की पोपुलेशन है 130 करोड और उसमें एमस्याई में जितने भी जो इसकी हिस्ट्री है उसमें यह दिखाया गया कि आठ लाख ही डोक्टर हैं जिनके पास लाइसेंस एंडिया में तो उसमें ऐसा है कि झाल में पास जाएंड बाइवर उसमें हमघोली कि इसमें इंडिया में बहुत कमी है डॉक्टर की शंटे का फीचर बॉलबट नहीं चीन जोयुक्त आज जाए जैसे पेस बगारह जोते हैं मैं ऐसे में जैसे परेंड्स होते हार एक हम यहां पर हिमा चल में middle class family से belong करते हैं और ऐसे आपके पास और औरव कंट्रेक्टरियां बहुत सारे हैं जो बोलते हैं सरत आठ लाक में आपके amb vois complete होरी है तब 10 laug लाक thereby हो लिए तो हम जो भी परेंड्स हाता हुमना clear कट ओफ बोलते हैं कि हांजी इतनी आपकी बच्चे की फीस बन रहे इतना आपका खर्चा होगा तो मैं आपको प्रोपरली बात की जाए तो हमारी जो इन्वेस्टी की फीस बनेगी आपके 13 से 14 लाग की बच्चे की फीस बन दी है उसमें आपका वहां पर गौर्नमेंट होस् कादा में ताकि यह नहाँ कि फीचर आपके परेंट्स को दिक्क कता है कि आपने तो इतनी बात की थी आप यहां खर्चा बैट गया हमारा में फोकस है कि जो हम बोलने बिल्कुल पेरेंट्स को बिल्कुल जो परफेक्ट इनफॉर्मेशन नहीं वह हमें उन तक पहुचा है क्या मैसेज देना चाहेंगे हमीरपु के स्टुएंट्स के लिए मैं हमीरपुर में बेसिकली प्रैफर कर रहा हूँ कि इस टाइम जो हमारा हीमेशल प्रदेश है काफी जादा यहां पे कुछ सोर्स नहीं है इंकम के और काफी कुछ गाउं बैकवरी बहुत जादा है तो हमारा इस टाइम सेमिनार चलेगा अठारा जुलाई को जो हमारा चोपड़ा रेजिडेंसी अनो में वहां पे दस वज़े से शाम को तीन वेश तक हमारा सेमिनार है मैं प्राफर करूँगे जितने भी स्टूडेंट्स है जितने प्रेजिडेंट्स अपने बच्चों को बाहर भेजना चाहते हैं स्टडी के लिए वो उपर हमारे अनुरेज़ेंसी में आए हमारे होटल में हमारे दो से तीन रशियन डेलीगेटर जाएंगे उनिवेश्टी से और हमारी प्रोपर टीम आएगी आप प्रोपर गाइड करेंगी एक्चुली बाहर की कंट्री में एजुकेशन कैसे यह बाहर के लोग कैसे आपको बाहर रहना कैसे तो वहाँ से मैं चाहता हूं कि बच्चों को एक अच्छी मोटिविशन मिलेगी कि हमें प्रोपर ली जाना का है और कौन सी जगह हमारे लिए सेफ है तो 18 जुलाई को हमारा सेमिनार है सुबह 10 वे से सामके 3 वे से तक चलेगा मैं सब को इन्वाइट करता हूं कि सब आके अ मिशिल ले सकते हैं और अपना फ्यूचर जो है वो अच्छा बना सकते हैं कैमरा मैन के साथ मिनाक्षी एस्ट्री नियूज हमेरपूर अब विदेशों में MBBS, MD, MS करना और हुआ असान एरा मैडिकल एजुकेशन सोसाइटी हमीरपूर दे रही है आपको सुनहरा मकाम Medical Council of India और WHO द्वारा मानेता प्रापत यूनिवस्टी में करवाये जाती हैं कोर्स भारती दर्जे सस्ते कोर्सों में 3 लाग तक की स्कॉलर्शिप की भी है विवस्था विदेशी नई तकनीक और अनभगों के साथ शिक्षा के साथ साथ रहने की भी है विवस्था रशिय और यूके में पढ़ाई करने के लिए आसी आएं इरा मेडिकल एजुकेशन सोसाइटी हमिरपूर अपने बच्चों को विदेशों में पढ़ाने के लिए आसी संपर करें इरा मेडिकल एजुकेशन सोसाइटी हमिरपूर हमारा पता है इरा मेडिकल एजुकेशन सोसाइटी गांधी चॉक जकतंबा वियर हाउस थर्ड फ्रोर हमिर्पूर हमारा नमबर है 01972 222 5282 98160 21757 94182 10282 79616236 333